ऑस्ट्रेलिया के दिग्गज ऑलराउंडर एंड्रू साइमंड्स की मौत से क्रिकेट जगत हैरान है। शनिवार की रात एंड्रू साइमंड्स की कार हादसे में मौत हो गई थी। एंड्रू साइमंड्स की गिनती ऑस्ट्रेलिया के विस्फोटक बल्लेबाजों में की जाती थी। एंड्रू साइमंड्स का करियर विवादों से भरा रहा था। 2007-8 में हरभजन सिंह और एंड्रू साइमंड्स के बीच हुई लड़ाई क्रिकेट इतिहास के सबसे बड़े विवादों में से एक थी। इस विवाद को Monkey Gate प्रकरण कहा जाता है। साल 2007-8 में टीम इंडिया ने ऑस्ट्रेलिया का दौरा किया था। सिडनी में सीरीज का दूसरा मैच खेला जा रहा था। इस मैच में हरभजन सिंह बल्लेबाजी कर रहे थे। इसी दौरान एंड्रू साइमंड्स की हरभजन के साथ बहस हो गई। हरभजन सिंह पर आरोप लगा था कि उन्होंने एंड्रू साइमंड्स को मंकी कहा था। ऑस्ट्रेलिया के कप्तान रिकी पॉन्टिंग ने अंपायर से हरभजन के खिलाफ शिकायत की। रिकी पॉन्टिंग ने हरभजन पर रेसिज्म का गंभीर आरोप लगाया। आईसीसी के नियमों के तहत रेसिज्म को बहुत बड़ा आरोप माना जाता है। किसी भी तरह की नस्लीय टिप्पणी को लेवल तीन का अपराध माना जाता है और इसमें खिलाड़ी के ऊपर दो से चार टेस्ट का बैन लग सकता है। दिन का खेल खत्म होने के बाद इस मामले की सुनवाई आधी रात तक चली और हरभजन को दोषी ठहराते हुए उन पर तीन मैच का बैन लगा दिया गया। इस टेस्ट मैच में ऑस्ट्रेलिया ने जीत हासिल की, मगर बात इस टेस्ट मैच के बाद बिगड़ी। पूरी भारतीय टीम और बीसीसीआई इस विवाद में हरभजन के साथ थी। टीम इंडिया ने साफ कर दिया था कि वो अगला मैच तब तक नहीं खेलेंगे जब तक हरभजन पर लगाए गए नस्लभेदी टिप्पणी के आरोप वापस नहीं लिए जाते। मामले को लेकर विवाद बढ़ता देखकर आईसीसी ने इसकी सुनवाई न्यूजीलैंड के जज जॉन हैंसन को सौंप दी। जज जॉन हैंसन ने मामले की सुनवाई पूरी होने के बाद हरभजन सिंह पर लगे सभी आरोपों को बेबुनियाद बताया। जज ने कहा कि हरभजन ने साइमंड्स को मंकी नहीं बल्कि तेरी मां की कहा था। इसी वजह से इस विवाद को Monkey Gate विवाद कहा जाता है। भारत के दिग्गज बल्लेबाजों में एक सचिन तेंदुलकर ने अपनी आत्मकथा में इस विवाद पर लिखा है कि जब मैं और हरभजन बैटिंग कर रहे थे तभी मामला गर्म हो गया। हरभजन ने 50 रन पूरे किए और तब तक साइमंड्स गुस्से में आ गए थे। वह हरभजन को लगातार उकसा रहे थे। हरभजन ने आकर सचिन को बताया कि साइमंड्स उन्हें उकसाने की फिराक में हैं, मगर तेंदुलकर उन्हें लगातार शांत रहने को कह रहे थे। तेंदुलकर का कहना था कि यह क्रूशियल टाइम है और भारतीय टीम ऑस्ट्रेलिया के स्कोर से आगे निकल रही है और खेल के हिसाब से यह बहुत इंपॉर्टेंट पीरियड है। सचिन तेंदुलकर लगातार हरभजन सिंह को शांत कर रहे थे। इसी दौरान रन लेने के दौरान हरभजन ने मजाक में ब्रेटली की पीठ थपथपा दी, जिसके बाद फील्डिंग कर रहे साइमंड्स और गुस्से में आ गए और यहीं से मामला गर्म हुआ। साइमंड्स ने हरभजन को गाली देनी शुरू कर दी। इसके बाद हरभजन सिंह से भी नहीं रहा गया और विवाद ज़्यादा बढ़ गया। आज भी इस प्रकरण को क्रिकेट इतिहास का सबसे बड़ा विवाद माना जाता है। खेल जगत और अन्य लेटेस्ट खबरों को सबसे पहले जानने के लिए आप हमारे चैनल को Subscribe करें। आप हमें फेसबुक, ट्विटर और इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं।